आज हम चर्चा करेंगे कक्षा नाइन्थ के साइंस सब्जेक्ट का चैप्टर एट गति मोशन के बारे में पढ़ेंगे। गति क्या होती है? जब कोई वस्तु समय के साथ साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन ला करती है तो कहा जाता है कि वस्तु गति में है। वस्तु गति में है। हमारे आसपास गतिशील वस्तुओं के बहुत से उदाहरण हैं। जैसे चिड़िया उड़ती है, वो क्या है? गति कर रही है। गाड़ी चल रही है, वो गति है। धमनियाँ हमारी और जो शिराएँ हैं, उनमें रक्त का प्रवाह हो रहा है, वो भी गतिमान है। कोई बच्चा दौड़ता है, वो भी गतिमान है। अब इस गति को समझने के लिए एक चीज वो है, जिसे कहते हैं मूल बिंदु, ओरिजिन। हमेशा आता है, जब हम गति के बारे में बात करेंगे, गति के बारे में अध्ययन करेंगे, तो मूल बिंदु का इसमें रोल होता है। और जब हम उसने कितनी दूरी तय की, कितनी लंबाई तय की रास्ते की, और उसका कितना विस्थापन हुआ, किस वेग से हुआ, किसी चाल से हुआ, तो इन सब के लिए एक जरूरत पड़ती है ओरिजिन पॉइंट की, जिसे बोलते हैं मेन मूल बिंदु। किसी वस्तु की स्थिति को बताने के लिए हमें एक निर्देश बिंदु की आवश्यकता होती है, जिसे मूल बिंदु, जो वो निर्देशित करता है कि वो यहाँ से चला, उसने यहाँ से दूरी तय की, वो बिंदु हमें निर्देशित करता है। जैसे वो बता रहा है कि जैसे कोई आम बोलचाल की भाषा में कहता है कि इस चौराहे से रेलवे स्टेशन 20 किलोमीटर के उत्तर में है। अब कोई बोलचाल की भाषा में बोलता है कि इस चौराहे से रेलवे स्टेशन 20 किलोमीटर उत्तर में है, तो उत्तर उसकी दिशा हो गई, और जो चौराहा है वो क्या है, उसका मूल बिंदु हो गया, ओरिजिन पॉइंट हो गया, और उस पॉइंट से चौराहे से है तो ओरिजिन पॉइंट क्या है, मूल बिंदु क्या है, चौराहा है, और बाकी वो उसकी लंबाई हो गई 20 किलोमीटर, उत्तर उसकी दिशा हो गई। तो यहाँ चौराहा जो मूल बिंदु है, रेलवे स्टेशन उसका जो स्थिति वो बता रहा है मूल बिंदु से। दूरी क्या चीज होती है, डिस्टेंस क्या चीज होती है? दूरी किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय की गई मार्ग की लंबाई को उस वस्तु द्वारा चली गई दूरी कहते हैं। मतलब एक तय निर्धारित समय अंतराल में जो भी वो रास्ता तय करता है, अगर उसकी लंबाई को हम नाप लेते हैं तो उसे क्या बोलेंगे हम, दूरी बोलते हैं, उसने इतनी दूरी तय की समय में। विस्थापन क्या होता है? किसी वस्तु के प्रारंभिक स्थिति तथा अंतिम स्थिति के बीच की जो न्यूनतम दूरी है उस वस्तु, उसको कहते हैं वस्तु का विस्थापन। अब विस्थापन और दूरी दोनों में लंबाई आएगी, दोनों में हम लंबाई नापेंगे, परंतु लंबाई क्या है, जब दूरी नाप रहे हैं तो उसने जितना रास्ता तय किया उसकी हम कुल लंबाई नाप रहे हैं। और विस्थापन में क्या कर रहे हैं, जो उसका प्रारंभिक स्थिति थी और जो अंतिम स्थिति थी, उन दोनों स्थितियों के बीच की जो दूरी, न्यूनतम दूरी है। यहाँ पे एक और शब्द आ रहा है, न्यूनतम दूरी, मिनिमम डिस्टेंस जो है, या मिनिमम डिस्प्लेसमेंट कहेंगे, उसकी स्थिति में जो परिवर्तन आया है कम से कम दूरी का, उसे हम बोलेंगे उसका विस्थापन है। विस्थापन और दूरी में, दूरी में हमने बोला कि उसने जो एक समय अंतराल में कुल रास्ता जितना तय किया उसकी कुल लंबाई को हम बोलते हैं दूरी। अब क्या है सदी, एक हो, चीज होती है मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड से हम बताते हैं कि किसी उसकी भौतिक राशि, उसकी भौतिक वैल्यू, उसकी फिजिकल वैल्यू क्या है। जैसे कोई दस रुपया, दस रुपया क्या है, दस, दस उसके उस कागज के टुकड़े का फिजिकल वैल्यू है, तो दस बोला तो दस है उसका परिमाण बोलते हैं उसको, वो परिमाण है, दस है, बीस है। एक कागज को आप नो ले रहे हो उसे बोलते हो बीस रुपया है, दूसरे को बोलते हो आप पाँच रुपया है, तीसरे को बोलते हो आप पचास रुपया है। तो ये दस बीस पचास जो हमने बोला वो क्या है, उसका परिमाण है। तो ऐसी लंबाई में बोलते हैं हम, वो एक किलोमीटर है, वो दो किलोमीटर है, वो दस किलोमीटर है, वो दस मीटर है, वो पाँच मीटर है, वो पाँच सेंटीमीटर है, तो वो क्या है, परिमाण है। तो हर एक चीज का एक फिजिकल वो परिमाण बताता है कि वो कितना है। और अब है सदिश और अदिश क्या चीज है। जब कोई राशि वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं सदिश को, जब उसके परिमाण के साथ साथ दिशा भी लगा देते हैं तो उसका डायरेक्शन लगा देते हैं तो सदिश राशि कहलाते हैं। उदाहरण के लिए भार, विद्युत, आवेश, वेग, बल, संवेग, विस्थापन आदि सारी राशि क्या है, सदिश राशि है। उनमें क्या है, दिशा शामिल है। सदिश यानी दिशा सहित, जो दिशा सहित है, जो क्वांटिटी, जो परिमाण, जो परिमाण दिशा सहित है, उनको हम बोलते हैं सदिश राशि। और अदिश ठीक इसके उल्टा हो गया, जो परिमाण, जो क्वांटिटी, जो मैग्नीट्यूड बिना दिशा के है। जैसे बोला दस किलो, पाँच किलोमीटर, तो ये सारी चीजें क्या है, अदिश है। तो इनको बोलते हैं अदिश राशि, जिसमें दिशा नहीं है। अदिश यानी बिना दिशा के, जो बिना दिशा के है उसे बोलते हैं अदिश राशि। अब है सरल रेखी गति। अब सरल रेखी गति कहते हैं जब कोई सीधी रेखा में चलता है तो उसे बोलते हैं सरल रेखी गति। अब दूरी एवं विस्थापन का उपयोग कहाँ करते हैं? दूरी एवं विस्थापन का प्रयोग वस्तु की पूरी गति प्रक्रिया को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। दूरी और विस्थापन जब हम उसकी गति जानते हैं, जब उसको वेग का हमें पता करना है, उस प्रक्रिया को जानने के लिए हम दूरी और विस्थापन का प्रयोग करते हैं। दिए गए समय में बस की प्रारंभिक स्थिति के सापेक्ष अंतिम स्थिति को ज्ञात करने के लिए भी किया जाता है। जब हम उसके कहते हैं कि उसकी प्रारंभिक स्थिति कहाँ थी और उसकी अंतिम स्थिति कहाँ है तो उसको जानने के लिए हमको दूरी और विस्थापन की ज़रूरत पड़ती है। दूरी क्या होती है? यह वस्तु द्वारा तय समय में तय किए गए मार्ग की कुल लंबाई। जैसे हमने बताया था कि दूरी क्या होती है, जो उसने एक समय अंतराल में जो तय रास्ता तय किया है उसकी कुल लंबाई को हम क्या बोलते हैं? दूरी बोलते हैं। दूरी एक अदिश राशि है, क्योंकि अब हमने सदिश और अदिश के बारे में पढ़ लिया है तो यहाँ पर हम उसके बारे में भी बात करेंगे। हमने मूल बिंदु के बारे में बात की तो उसका भी हम यहाँ जिक्र करेंगे, क्योंकि उसकी मूल स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की कुल लंबाई को हम क्या बोलते हैं? दूरी बोलते हैं। दूरी क्या है? एक अदिश राशि है और यह हमेशा धनात्मक होती है। दूरी कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती और दूरी कभी भी नेगेटिव नहीं होती है। और एक अब जब विस्थापन की बात हो गई है, विस्थापन के बारे में हम जान चुके हैं, तो दूरी हमेशा विस्थापन से ज़्यादा होती है या विस्थापन के बराबर होती है, विस्थापन से कम कभी नहीं हो सकती। यह मार्ग की लंबाई पर निर्भर करता है। मार्ग जितना लंबा होगा, जिस रास्ते से वो गया होगा, जिसकी हम नाप रहे हैं, जिस रास्ते से जाते हैं, उसकी कुल लंबाई उस लक्ष्य की लंबाई पर दूरी निर्भर करती है। अब विस्थापन क्या है? विस्थापन क्या है कि वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी। जैसे पहले ही बताया था कि वस्तु की प्रारंभिक स्थिति, जैसे हम बोल रहे हैं मूल स्थिति, मूल बिंदु से और अंतिम स्थिति में की जो न्यूनतम दूरी है, यहाँ पर न्यूनतम दूरी आएगी तो उसे बोलते हैं हम विस्थापन। यह क्या है? एक सदिश राशि है और विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। और इसके साथ साथ यह दूरी से छोटा भी हो सकता है और दूरी के बराबर भी हो सकता है, पर दूरी से बड़ा नहीं हो सकता विस्थापन। यह मार्ग की लंबाई पर निर्भर नहीं करता। मार्ग चाहे कितना भी लंबा हो, ये उस पर लंबाई निर्भर नहीं करता। ये हमेशा हम क्या करते हैं, न्यूनतम दूरी देखते हैं। इनिशियल शुरू की पोजीशन और अंतिम पोजीशन के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है उसे विस्थापन कहते हैं। अब होता है कि एक एक समान गति क्या होती है, जब कोई भी चीज, कोई भी वस्तु जो चल रही है, जो गतिमान है, वो क्या करती है, समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, तो उसे क्या बोलते हैं, एक समान गति। समय अंतराल भी समान है, दूरी भी समान तय कर रहा है, तो उसे बोलेंगे हम एक समान गति। और इसके उल्टा असमान गति किसे बोलेंगे, जब वो एक समान समय अंतराल में अलग अलग दूरी तय कर रहा है, समय अंतराल तो उतना ही है तो परंतु दूरी अलग अलग तय कर रहा है, तो उसे असमान गति कहते हैं। अब गति का अब ऐसी स्थिति में हमको क्या करना पड़ेगा, उसकी स्पीड निकालनी पड़ेगी। स्पीड क्या क्या होती है आ, कि इकाई समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को स्पीड बोलते हैं।
वस्तु जो इकाई समय, चाहे वो एक घंटा हो, चाहे वो एक मिनट हो, चाहे वो एक सेकंड हो, हम कहेंगे वो एक सेकंड में इतना चल तो उसकी गति होगी प्रति सेकंड, प्रति मिनट, प्रति घंटा। तो वैसे इसका मानक होता है मीटर प्रति सेकंड। चाल का मानक, स्पीड का मानक मात्रक उसे बोलते हैं क्या, मीटर प्रति सेकंड। और चाल का अन्य मात्रक हो सकते हैं सेंटीमीटर प्रति सेकंड, किलोमीटर प्रति सेकंड, सेंटीमीटर प्रति मिनट, मीटर प्रति मिनट, ये भी हम लिख सकते हैं। परंतु जो इसका इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से मीटर प्रति सेकंड इसका मानक, इसका मात्रक है। चाल क्या है? एक अदिश राशि है। चाल अदिश राशि है। चाल हमेशा धनात्मक होती है। वस्तु की गति को व्यक्त करने के लिए हमें केवल उसके परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सदिश और अदिश की बात यहाँ पर हो गई है, तो ये इसमें हम दिशा की जरूरत नहीं होती है और ये अदिश राशि है। अधिकतर अवस्थाओं में वस्तु क्या होती है, असमान चाल से चलती हैं। अब हमको जो इसके बताया था स्पीड, अब क्या होता है अगर वस्तु असमान चाल से चले तो हम स्पीड कैसे निकालेंगे? अब ये बड़ा सा सवाल है। तो इसके लिए क्या करते हैं हम, इसके औसत स्पीड निकालते हैं, एवरेज स्पीड निकालते हैं, तो उसको हम डिनोट करते हैं एवरेज स्पीड को वी से, और कुल तय की गई दूरी को कुल तय लगा समय से डिवाइड कर देते हैं। तो कुल तय की गई दूरी को हम एस से, कैपिटल एस से करते हैं और लगे समय को हम स्मॉल टी से डिनोट करते हैं। तो औसत चाल v is equal to होगा एस अपॉन टी। तो ये था बच्चों आपका औसत चाल निकालने का। और ऐसे चाल क्या होती है, इकाई समय में तय की गई दूरी को हम उसकी चाल या स्पीड बोलते हैं। अब है वेग। वेग किसे कहते हैं? वेग होता है जब हम कोई वस्तु की आ, आ, कोई राशि या कोई वस्तु की चाल का, का परिमाण के साथ साथ दिशा व्यक्त करे तो उसे क्या बोलेंगे हम, उसका वेग। सिंपल सी, अगर चाल के साथ हम दिशा लगा दें तो वेग में कन्वर्ट हो जाता है। अगर चाल के साथ वेग दिशा हटा दें तो वो वेग के, अगर हम वेग की अगर दिशा हट गई तो वो चाल बन जाता है, चाल के साथ दिशा लग गई तो वो वेग बन जाता है। अगर इसकी परिभाषा होगी एक निश्चित दिशा में वस्तु की चाल को वेग कहते हैं। अगर इसे हम ये भी डेफिनेटली वो कह सकते हैं, इकाई समय में किसी दिशा में वस्तु के विस्थापन को वेग कहते हैं। इकाई समय में किसी भी पर्टिकुलर दिशा में वस्तु द्वारा किए का जो विस्थापन होता है उसे हम वेग बोलते हैं। या कह दें कि अगर किसी दिशा में वस्तु की चाल को वेग कहते हैं, चाल को ही वेग कहते हैं किसी दिशा में। दिशा इसके साथ जरूर लगेगी, इसका मात्रा मीटर प्रति सेकंड इसका भी है, इसका वो दूसरे मात्रक, ये तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है मीटर पर सेकंड, वो चाल का भी यही था। और इसके बड़े मात्रक हम किलोमीटर प्रति घंटा ले सकते हैं, मिनट सेंटीमीटर प्रति मिनट प्रति सेकंड ले सकते हैं, ये अलग अलग मात्रा भी हम ले सकते हैं क्योंकि इकाई समय में लेना है। अब किसी वस्तु का वेग समान एवं असमान हो सकता है, वेग भी समान और असमान हो सकता है, तो इसका हम औसत वेग भी निकाल सकते हैं। वेग एक क्या है, सदिश राशि है, ये क्या हो सकती है, निश्चित दिशा में होती है, तो ये सीधी रेखा में बदलती हुई चाल को के साथ अगर इसको क्या होता है कि कि हमको एवरेज वेग में निकालना, क्योंकि अब इसका वेग कभी कम कभी ज़्यादा हो सकता है, तो उसमें हमको एवरेज वेग की जरूरत पड़ती है। तो एवरेज वेग निकालने के लिए प्रारंभिक वेग में अंतिम वेग को जोड़कर उसको दो से डिवाइड कर दे तो हमारा एवरेज वेग निकल आता है। अब वेग के प्रकार क्या होते हैं, वेग भी आ, हो सकता है एक समान वेग हो सकता है, असमान वेग हो सकता है। एक समान वेग उसे कहते हैं जब वो समान समय अंतराल में असमान विस्थापन उसका होता है तो उसको बोलते हैं असमान। अगर वो समान समय अंतराल में समान विस्थापन करता है तो उसे बोलते हैं एक समान वेग। अगर वो समान समय अंतराल में असमान अंतर विस्थापन उसका होता है तो उसे बोलेंगे असमान वेग। अगर समा, समा दोनों केसों में क्या है, समय अंतराल समान है, परंतु अगर समान समय अंतराल में विस्थापन असमान हो रहा है तो उसे बोलेंगे असमान वेग। अगर समान समय अंतराल में समान विस्थापन हो रहा है तो उसे बोलेंगे एक समान वेग। तो ये था बच्चों आपका वेग के बारे में और औसत वेग के बारे में, ये हमने यहाँ पढ़ा। औसत चाल के बारे में, चाल के बारे में ये भी हमने पढ़ा, डिस्टेंस पढ़ा और हमने डिस्प्लेसमेंट और विस्थापन भी पढ़ा। अब है जो ये उसको एक बार फिर रिपीट कर लेते हैं कि चाल क्या है। चाल है वह एक इकाई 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 समय में तय की दूरी को हम चाल बोलते हैं। यह एक अदिश राशि है। यह गतिमान वस्तु का औसत चाल शून्य नहीं हो, हो गति किसी गतिमान वस्तु की औसत चाल शून्य नहीं हो सकती है। किसी वस्तु की चाल हमेशा धनात्मक होती है, ये ऋणात्मक भी नहीं होती, शून्य भी नहीं होती है। अब है बच्चों कि इसमें हमारा वेग क्या है। वेग क्या है, एक सदिश राशि है। किसी वस्तु इकाई समय में जो उसका विस्थापन होता है उसको बोलते हैं उसका वेग। यह एक सदिश राशि है। यह औसत वेग शून्य हो सकता है, वेग औसत वेग शून्य भी हो सकता है, जबकि वेग हमने बताया चाल नहीं होती है। यह वेग धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य भी हो सकता है। तो ये था वेग का। और ये अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल का आइकन भी दबाइए। साथ में अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे लगा हो तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और इसके अगले वीडियो में हम आपका दूसरा चैप्टर जो इसका नाइन्थ चैप्टर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे।